हेलो और वेलकम तो माथ अडिक्शन राज हामी डिस्कस गरने साहूं बिजनस स्टाटिस्टिक्स को पार्ट वन इसमा हामी स्टाटिस्टिक्स को डेफिनेशन रो तेसको इंपॉर्टेंस को बारेमा चरशा गरने साहूं नेपाल राष्टर बैंक रा नेपाल बैंक लिमिटेट को वेकेंसी ओपन वह से को कुरा सबलाई जानकारी होला रा यह वीडियो नेपाल बैंक लिमिटेट को लेबल 4, 6 रा 7 को सिलिबस लाई ध्यानमा राहेर डिजाइन गरे को वीटीयो हो रोप एसमा तपाई स्टाटिस् स्टाटिस्टिक्स के यो तथ्यांक हो वा तथ्यांक सास्त्र हो आम शियोर धरेजनाले यो कन्फूजन हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ So, आखिरी statistics मनेको क्ये हो? data हो? या कुने 20 हो? एसको बारेमा हामि चरचा गरचाओं दुए अर्ध ठीक्सन एसको मतलब statistics मनेको तथ्यांकose बनी हो रद तथ्यांकose शास्त्र बनी हो जब हामि statistics लाई तथ्यांकose बन्चाओं यसको मतलब येदी हामले statistics लाई नुमरिक डेटा को रूप मा लियों बने तेस लाई statistics को plural definition बने रवन्ने गरींच रजवा हामी statistics लाई तो थ्यांक सास्त्र भन्षों मतलब कुने 20 को रूप मा लिंचों तवा हामी statistics को singular definition प्रयोग गर रहेका हुंच के हो statistics को plural definition In plural sense, statistics refers to aggregate of numerical facts systematically collected for some pre-determined purpose कुने निशित उदेश्चे का लागी बेवस्तित तरिकाले संकलन गरीएको संख्यात्मक तथे हरुको श्रेनी लाई तथ्यांक बनेंच येसको मतलब हरे संख्यालाई statistics भन्ना मिल दयना जस्ते मले यानिर एकल संख्या सिंगल नंबर लेग दिये 40 kg यो भने को statistics हुए न statistics हुना को लागी की हुन परसा बन्दायरी तथे अरुको श्रेनी या series of data हुन परे जस्ते मानो मिले तीन ओड़ा बिद्ध्यार्थी को A, B, C को weight लेखे यानिर 40 kg, B को 50 kg र तेसे गर्र C को 55 kg भनेर लेके पेची यो data को समोव भ, set भ, सो एस तो data को collection लाई हामी statistics भनेर भन्ने गर्षों जो कुने निस्चित उद्धेश्य को लागी collection गरियेको हुन्च र एस बाता हामी के निकालना सक्षों इनियो और को average या आउसत निकालना सक्षों त्यो single number ल यो पुरई set of data लाई represent गर्षों, so statistics भनेको कुने साधरन संख्या होई न, statistics भनेको used mass of data धेरे data बट निकालियेको योटा निस्कर्श हो, योटा निचोड हो भनेर भुजनुस, so plural sense मा statistics ले aggregate of numerical facts भुजनुस, according to this definition यो परिवासा अनुसार, statistics भनेको के रहिशेत, it simply means data, कुने निस्सीत उतेश्यका लागी collection गरेको data रहेच, चसला हामी numerically express गर्ना सक्षों, मतलब संख्यात्मक रूप मा तबाई तेशला है प्रस्तुत गर्ना सक्णुस, so data बनेको कती किसिम को होना सक्ष, दुई किसिम को primary र secondary, येसको बारे मा हामी पचिसर्चा गर्नेचा होई था, नेक्स माच, स्टाटिस्टिक्स को सिंगुलर डेफिनेशन बननाले की बुजिन्चा, so in singular sense, स्टाटिस्टिक्स में बी दिफाइन अस the science of collection, presentation, analysis and interpretation of numerical data, सिंगुलर सेंस मा कुरा गर्दा, स्टाटिस्टिक्स बनेको तथ्यांक संकलन गर्ने, प्रस्तुत गर्ने, बिसलेशन गर्ने रब ब्याख्या गर्ने बिज्ञान हो, यह वड़ा science हो, जसलाई सोट करी माँ हामी, तथ्यांक सास्त्रों बने रपनी बनने गर्शों, सो तपाई, डिफरेंस बुजनु जैत, plural sense मा, statistics ले, डेटा बुजाऊं स, नुमरिक फॉर्म को संख्यात्म ग्रुब माँ प् गर्ने यो सब को रह सिकाऊंच, statistics refers to the tools and methods which can be applied to raw data to derive some meaningful information, so statistics बने को के रहे स सिंगुलर डेफिनिशन अंसार, यो बने को तरीका या विदिहर को संगालो हो, जस्त वारा हामी कोनी बनी data बट महत पुर्ण जानकारी निकालना सक्सां, लबामी सर्चा गर्शों, types of statistics को बारे म अथवा statistics का प्रकार कतीवडा हुँँचन, तो दुई किसिमको statistics हुँँच, पोईले वालाच, descriptive अथवा बढणात्मक statistics, descriptive statistics are the summaries of data in the form of tables, diagrams, graphs और numeric values, इसको मतलव, कुने data लाई, जब ताले का रेखा चित्र, graph या एकल संख्या द्वारा संख्या रूप मा प्रस्तूत गर इसलामी बार डाइग्राम्स बने राउंच, यो सपपई की हो, यो सपई data को representation हो अलग अलग तरीक आले, तो यो सपई को समिश्रण बने को क्योंच, descriptive statistics हो, इसले हाम लाई, तूल ओ डेटा लाई, संखे प्रूप मा प्रस्तूत कस्री गरने, तो तरीका सिकाऊंच, ताले का मा कस्री प्रस्तूत गरने, रेखा चित्र बनायर कस्री प्रस्तूत गरने, graph कस्री बनाऊने, यो सपई कुराहरू, जुन statistics बित्र इस्टडी गरिएंच, तेसला हामे, descriptive statistics बने रहा बनने गर साँ, अब अब सम अब डिस्क्रिप्टिव स्टाटिस्टिकल मेजस आर, र केई प्रमुक यानि रहा, descriptive statistics मा यूज उने, tools रहा टेखनीक सर्गो बारे मा तलो लिखे गुशा, इस्वित्र प्रमुक रूप मा के क्या आउसन बनायरी, मेजस अब सेंट्र अब सेंट्र पर साँ, मेजस अब स्क्योने स्कुने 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 स्क INFERENC inference को मतला बंच अनुमान So inferential statistics बनेगो के रईचा बंदा हैरी यो एवटा branch of statistics जसले दुईटा कुरासंग सम्बंदर राक्स एवटा estimation अनुमान लगाउने र दोसरो hypothesis testing जसला हमी परिकलपनागो जास बने र बनने गर समयत Inferential statistics मा के गरिएंचा बंदा हैरी एवटा ठूलो population बड़ा हामी एवटा स्यानो sample लिनच ठूलो population बड़ा तबा एवटा स्यानो sample लिनऊंच यो sample को जाज गरिएंच परिक्षण गरिएंच र एश बड़ा आयको नतीजा लाई हामी जेनरलाईज गर सहों पूराई population को लागी मतलब एश बड़ा जू नतीजा होसा त्यो नतीजा पूराई population को लागी सई होला बनने हामरो अनुमान होंच या परिकल बना होंच हाईता यो प्रोसेस लाई इन्फरेंचियल स्टाइस्टिक्स बने र बनने गरिएंच यो पॉइंट मा ते इकुरा एक्स्पेन गरिएको सह samples are taken from a population using sampling techniques and then some statistical methods are applied on the sample to derive some conclusion which can be applicable to the whole data अथो a population यसमा कुने population बड़ा sample लिएंच नमुना त्यो नमुना माथी परिक्षन गरिएंच और तेस बता आयको निसकर सलाई पूरे population को लाइगी ठीक सह बने र मानें सह यो हो inferential statistics so descriptive inferential statistics बिसमा के फरक्स descriptive statistics ले data को नेचर ले describe गर सह average द्वारा, dispersant द्वारा, कोने graph द्वारा, diagrams द्वारा हाम संग अलग अलग तरिका सह data लाइ describe गरने descriptive statistics inferential statistics मा हामी अनुमान लगाँ सो योटा population वड़ा sample लींच, त्यों sample लाइज आज गरींच र तेस वड़ा तबाई पूरे population को बारे मा कुने अनुमान लगाँनोंस तेसला हामी inferential statistics बने बन्ने गर सो यसमा बिसेस गरर प्रबाबिलिटी को मेन यूज उन सह यो संभावना बन्ने जुनोंस योवाला यसमा बिसेस गरर प्रबाबिलिटी लाबामी हर्शन statistics को महत्व केश importance of statistics अलग-अलग सेक्टर मा सब़ेवन्दा पहलो पॉइंट माँच statistics help in weather forecasting मौसम को जानकारी दिनको लागी statistics को प्रबाबिलिटी forecasting बन्नाले भविशेमा मौसम कस्तो रहनेच तेसको बारेमा पूर्वा अनुमान लगाउनको लागी statistics को प्रबाबिलिटी दिनको यो इसको पहलो यूज हो दोसरो statistics are mostly used by researcher अनुसंदान करताले इसको बिसेस करर प्रबाबिलिटी देटा अनुसंदान करताले डाटा लाए कलेक्शन गरनु परने हुँँश तेवेलामा उसले statistics को नौलेज अप्लाई गर्ष यदी उसले सई संग डेटा कलेक्शन गरेना बने उसको समेर पहिशा दुए खरस जाना सक्ष तेसेले statistics अनुसंदान करतालागा लागी बिशेस महतोगु कुरा हो थाड मा statistics are used by insurance companies यह बीमा कमपनी अरले बनी statistics को प्रयोक गर्ष धेरे insurance company ले insurance दीनु बंदा पहिला statistical model सरको प्रयोक गर्ष ताकी यह था होस कि कुने particular बेक्ती या business लाई insurance दीनु ठीक हो या हैन रिस्की स या कम रिस्क वाला सर यो गुरा थाबाऊनो को लागी insurance company ले बनी statistics को प्रयोक गर्षन चोथमा सर in financial market statistics plays a great role financial market जाने रा हामी पैसा लाई invest करना सक्षन return कमाऊना सक्षन त्यो market मा बनी statistics को प्रमुग भुमिकाऊंच कुने company को share किन्ने कि न किन्ने यो कुने येवटा particular company मा पैसा लगाने गरने कि न गरने यो सब पई decision लिनको लागी market लाई रामुग संगा study गरनु पढ़ने उंच बिगत मा भाय कात्त थ्यांक हरूलाई analysis गरनु पढ़ने उंच अनि बल्ला तबाई आपनो लगाने मा रिटन पाऊना सकनोंच अधर्वाइस तबाई को लगाने दूगना सक्ष तेसले statistics को knowledge financial market मा बनी काम लाग सा इत पांसों पॉइंट मा statistics play a big role in medical field जुन medical field सा दवाय अरको जुन फिल्द सा तेसमा बनी statistics को प्रह्मु भूमिकाऊंच before any drugs prescribed scientists must show a statistically valid rate of effectiveness statistics are behind all the study of medical कुने बनी दवाय बनावने कमपनी ले हामरो दवाय इफेक्टिब सा हामरो दवाय ले सईसंग काम गर सा वन्ने कुरा प्रमानित गरना को लागी statistics को प्रयोक गरेर relevant information प्रमीश करना परने हां सा हाई था statistical concepts are used in quality testing quality testing मा बनी statistics को प्रयोक गरें सा companies make many product on a daily basis and every company should make sure that they sold the best quality items but companies cannot test all the product so they use a statistics sample so statistical concept are used in quality testing रस्ते वड़ा company ले product बनाई सगे विशी त्यो product को quality कस्तो श त्यो test गरना को लागी पनी statistics को प्रयोक गरेंश अब सपई product लाई जाज़ गरना सकिन्न ते वहर कमपनीले के गर्स बंदारे कुने यवडा निस्सिद नमुना लियंश test को जाज़ गर्स रत्यस पसाड़ी यह दी त्यो sample को quality रामरो देख्या वने पुराई population को quality पनी रामरो होला बनने source का आधार मा यो product लाई market मा लांच गरींश गर्स अइत साथो नम्मर मा statistics आर used in accounting and auditing accounts र अडिट्स मा बनी statistics को प्रयोक गरींश अडिटर लेके गर्सा बनना हरी case sample accounts लाई लिये रा तेसको बिशलेशन गर्सा रत्यस पसाड़ी यह दा audit report तयार गर्साइद आठो नम्मर मा news reporter makes a prediction of winner for elections based on political campaigns. Here statistics play a strong part in who will run the government. जो news agencies हर हुंशन, news reporters हरुंशन तिनले बनी statistics को प्रयोक गर रहेगा हुंशन यो था पाउनों को लागी कि आगा में चुनाव मा कुंचाई पार्टी को जितना सकने संभाउना बेशी सा कुंचाई पार्टी ले सरकार सलाउने सा यो सपड़ाई जान गारी statistics द्वारा news agency और ले ली रहेगा हुंचन रहेगा नौ नंबर मा statistics data allow us to collect the information around the world the internet is a device which help us to collect the information the fundamental behind the internet is based on statistics and mathematics concept जसे हमी internet चलाऊंचाउं internet चलाई रहा हमी एक ठाउंदे के और को ठाउंचाउंचाउंचाउंचाउं इन्टर्णे बर जान गारी तुबाई internet प्राप्ता गđरना सकन हुंचा गूगल ले तंबाई लाइट चाहे जान कारी फ्यू सेकेंड़््समा दीन सक्सा यो सपड़ाय कसरी संबावँचा तेस्ट्स भित्रपनी statistical रर mathematical सभालिकल मोर्डल सरु अपलाइ गरिये गूंच से, यूँटा Force उआ स्तारिक्स्तिक्स को वि सेस प्रयोक गरिये को पंस इतर पाइंचसे 10 नमर मा स्तारिक्स्तिक्स एर विल्ली यूज्टेक्स और था सास्त्रमा स्तिक्स को सिस प्रयोक वुछे It helps in making economic policies, economic policies बनावनो को लागी, knowing unemployment rate, बेरोजगारी को प्रतिशत कस्तो स, त्यो थापावनो को लागी, capital utilization, capital को प्रयोग, पुज़ी को प्रयोग, कसरी भईरयोगो स, त्यो थापावनो को लागी, statistics को आवशेक्ता हुन स, या statistics को प्रयोग गरिन स, इता. ला यो वीडियो माई एतिने, होब तमाईले, statistics को बारे मां कही बेसिक जान गरी पक्के बनी पाउनु भयोगो अला.